नमस्ते फ्रेंड्स, आपका स्वागत है।
आज हम आपके लिए लेकर आए हैं दादी माँ के 38 बेहतरीन कुकिंग टिप्स और ट्रिक्स। ये टिप्स न केवल आपके खाना पकाने को आसान बनाएंगे, बल्कि आपके भोजन को भी और स्वादिष्ट बनाएंगे। चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं। नंबर वन, प्याज जल्दी भूनना। प्याज को भूनते समय उसमें एक चुटकी नमक डालें, इससे प्याज जल्दी गल जाएगा। नंबर टू, दूध का झाग खत्म करना। दूध में एक चुटकी सोडा डालें, जिससे दूध का झाग जल्दी खत्म होगा। थ्री, चाय का रंग गहरा करना। पहले तो अगर चाय दूध की है तो उसमें दूध की तुलना पानी का प्रमाण कम डालें। सही मात्रा में चाय पत्ती, थोड़ा इलायची डालें और ज़्यादा देर तक चाय को उबलने दें। फोर, आलू का रंग बनाए रखना। आलू काटते समय उसमें पानी डालें, जिससे आलू का रंग बुरा नहीं होगा। फाइव, खाना ठंडा करने की टिप्स। गर्म खाने को जल्दी ठंडा करने के लिए उसे बर्तन में फैला दें। सिक्स, साबुत दाल जल्दी पकाना। दाल को पकाने से पहले उसे कुछ घंटे भिगो दें, जिससे दाल जल्दी पक जाएगी। सेवन, हाथ से गंध हटाना। प्याज या लहसुन काटने के बाद हाथ की गंध हटाने के लिए हाथ को नमक से रगड़ें। एट, चाय की पत्तियों का रंग गहरा करना। चाय में एक चुटकी नमक डालें, जिससे चाय का रंग गहरा और स्वाद बढ़ेगा। नाइन, चिप्स और कुरकुरे में क्रिस्पी बनाए रखें। पैक करते समय चिप्स के साथ एक छोटा सा टुकड़ा कागज डालें। टेन, हरी पत्तेदार सब्जियों का रंग बनाए रखें। पत्तेदार सब्जियों को उबालते समय उसमें एक चुटकी शहद डालें, जिससे उनका रंग हरा रहेगा। इलेवन, रोटी की परत अच्छी बनाना। रोटी को बेलते समय आटे में थोड़ा सा तेल डालें। ट्वेल्व, मसालों को कैसे स्टोर करें? मसालों को स्टोर करने के लिए उन्हें एक एयर टाइट कंटेनर में रख दें।
थर्टीन, खाना जलने से बचना। खाना पकाते समय उसमें एक लकड़ी का चम्मच डालें जिससे खाना नहीं जलेगा। फोर्टीन, मसाला डालने का तरीका। मसाले डालते समय उन्हें हाथ से छान लें जिससे बराबर मात्रा में मसाला मिलेगा। फिफ्टीन, कढ़ाई की गंदगी हटाना। कढ़ाई की गंदगी हटाने के लिए उसमें नमक डालकर रगड़ें। सिक्सटीन, सर्विस के लिए दही। दही को सर्व करने से पहले अच्छे से फेंट लें जिससे उसकी मलाई हट जाएगी। सेवनटीन, खड़ा मसाला कैसे स्टोर करें? मसालों को स्टोर करने के लिए सबसे अच्छी जगह ठंडी अंधेरी जगह है, जहाँ ना तो ये सीधे धूप के संपर्क में आता है और ना ही नमी के। एटीन, भोजन का स्वाद बढ़ाना। भोजन में स्वाद बढ़ाने के लिए उसे कुछ देर ढक कर रखें। नाइनटीन, अंडे का छिलका आसानी से हटाना। उबले हुए अंडे का छिलका निकालते समय उसे ठंडे पानी में डालें। ट्वेंटी, ब्रेड की ताजगी बनाए रखना। ब्रेड के पैकेट में एक सेब का टुकड़ा डालें जिससे ब्रेड ताज़ा रहेगी। ट्वेंटी वन, चावल का रंग बनाए रखना। चावल पकाते समय उसमें चुटकी नींबू का रस डालें। ट्वेंटी टू, स्वादिष्ट सूप बनाना। सूप में स्वाद बढ़ाने के लिए उसमें एक चुटकी चीनी डालें। ट्वेंटी थ्री, घी को ठोस बनाए रखना। घी को ठोस बनाए रखने के लिए उसे ठंडी जगह पर रखें। ट्वेंटी फोर, नमक का स्वाद बढ़ाना। नमक में एक चुटकी चीनी डालें, इससे नमक का स्वाद बढ़ेगा। ट्वेंटी फाइव, टमाटर का छिलका आसानी से उतारना। टमाटर को उबालते समय उसमें एक चुटकी सोडा डालें जिससे छिलका आसानी से उतरेगा। ट्वेंटी सिक्स, आटा गूंथना। आटा गूंथते समय उसमें एक चुटकी नमक डालें जिससे रोटी नरम बनेगी। ट्वेंटी सेवन, कच्चे आम का स्वाद बढ़ाना। कच्चे आम को भूनते समय उसमें एक चुटकी हल्दी डालें। ट्वेंटी एट, साबुत मसाले का स्वाद बढ़ाना। साबुत मसाले को भूनते समय उन पर थोड़ा सा तेल डालें। ट्वेंटी नाइन, खाना बनाने में समय बचाना। सब्जी पकाने से पहले उसे छोटे टुकड़ों में काटें जिससे जल्दी पक जाएगी। थर्टी, सांभर का स्वाद बढ़ाना। सांभर में तड़का लगाने के बाद उसमें थोड़ा सा गुड़ डालें।
थर्टी वन, भाप में पके खाद्य पदार्थ। भाप में पकाने से भोजन के पोषक तत्व बने रहते हैं। थर्टी टू, दही को जल्दी फेंटना। दही को फेंटते समय उसमें थोड़ी सी क्रीम डालें जिससे वो जल्दी फेंटेगा। थर्टी थ्री, सर्दियों में हलवा। हलवा बनाने के दौरान उसमें थोड़ा सा अदरक डालें जिससे गर्माहट मिलेगी। थर्टी फोर, पानी उबालने का तरीका। पानी जल्दी उबालने के लिए उसमें एक चुटकी नमक डालें। थर्टी वन, केक का स्वाद बढ़ाना। केक में एक चुटकी दालचीनी पाउडर डालें जिससे स्वाद बढ़ेगा। थर्टी सिक्स, भूनने का तरीका। मसालों को भूनते समय उन पर ढक्कन न लगाएं जिससे उनकी खुशबू बनी रहती है। थर्टी सेवन, दाल को जल्दी पकाना। दाल को अच्छे से पकाने के लिए उसमें एक चुटकी सोडा डालें। थर्टी एट, खाना ठंडा करने का तरीका। खाना ठंडा करने के लिए उसे बड़े बर्तन में डालें और उसे खुला छोड़ दें। तो दोस्तों, ये थे दादी माँ के 38 बेहतरीन कुकिंग टिप्स और ट्रिक्स। हमें उम्मीद है कि आपको ये टिप्स आपके किचन के अनुभव को और भी बेहतर बनाएंगे। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। चाओ।